नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? वेल I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपको इस वीडियो में Cloves के यानी कि लौंग के 112 फायदे, जी हां दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना, लौंग सेवन करने के इतने बेहतरीन, इतने जबरदस्त, इतने गजब के फायदे होते हैं जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। हमारी आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदयम के अनुसार 112 फायदे बताने वाला हूं, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को दोस्तों ध्यान से अंत तक अवश्य देखें, क्योंकि खाली लौंग का आपको सेवन नहीं करना है, अन्य तीन जड़ी बूटियों के साथ में लौंग का सेवन करना होता है। किस किस चीज के साथ में, कौन कौन से समय पे और आपकी बॉडी की प्रकृति के अनुसार, वात, पित्त और कफ के अनुसार दोस्तों आपको किस तरह से प्रयोग करना है वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, है ना। हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं, बस हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत एक सेकंड के भीतर मिल जाए। आयुर्वेद के अनुसार दोस्तों हमारी बॉडी तीन प्रकृति की होती है, वात, पित्त या फिर कफ। अगर आपके शरीर में गर्मी बहुत ज्यादा पैदा होती है, यानी कि पित्त प्रकृति आपकी है बहुत ज्यादा अधिक, तो दोस्तों आपको लौंग का सेवन अलग तरीके से करना है। अगर आपकी बॉडी वात प्रकृति की है, वात प्रकृति का मतलब होता है जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, सर्दियों के मौसम में जिन लोगों को बहुत ज्यादा हो जाता है, वात प्रकृति उनकी बिगड़ चुकी है, तो आपको लौंग का सेवन अलग तरीके से अलग जड़ी बूटी के साथ करना है। अगर आपकी दोस्तों प्रकृति कफ प्रकृति की है, थोड़ा सा मौसम चेंज होने के कारण आपको सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार हो जाता है, तो आपको अलग तरीके से लौंग का सेवन करना है। आइए जानते हैं विभिन्न बीमारियों में अलग-अलग तरीके के साथ और अलग-अलग चीजों के साथ में आपको लौंग का सेवन किस तरह से करना है। सबसे पहले पुरुषों में जो अंदर ताकत की कमी हो जाती है, आप समझ पा रहे होंगे मैं कौन सी ताकत की कमी की बात कर रहा हूं। उसमें दोस्तों आइए जानते हैं लौंग का प्रयोग किस तरह से करना है और ये कितना फायदेमंद होता है। दोस्तों लौंग एक ऐसी औषधि वाग्भट ऋषि ने बताई है पुरुषों की ताकत को बढ़ाने के लिए। आजकल नौजवानों का लाइफस्टाइल पूरी तरह से बिगड़ चुका है। मोबाइल में गंदी गंदी अश्लील चीजें देख करके रात को देर देर तक जाग करके सुबह टाइम पे ना उठ करके आजकल के युवाओं ने अपना पूरी तरह से पूरी तरह से जीवन का सत्यानाश कर दिया। उसको सही करने के लिए लौंग का मैं आपको प्रयोग बताता हूं। आप ये दोस्तों लौंग का टुकड़ा देख रहे हैं ना, आपको एक ही लौंग का टुकड़ा लेना है। क्वांटिटी आप ध्यान से देख लीजिए, जितनी मैं आपको बताता हूं उतनी ही लेनी है। इसके साथ में अश्वगंधा चूर्ण आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर में बहुत ही आसानी से मिल जाता है।
अश्वगंधा चूर्ण आपको एक ग्राम की मात्रा में लेना है और ये दो चीजें आपको किसके साथ लेनी है वो ध्यान से सुनिए। दोस्तों, तांबे के बर्तन का पानी, तांबे का बर्तन आप मार्केट से खरीद करके लाएँ, एक बार थोड़ा सा महँगा होता है लेकिन एक बार की इन्वेस्टमेंट होती है आपकी और जिंदगी भर उसको यूज कर सकते हैं आप। तांबे के बर्तन का पानी अगर आप लौंग के साथ, एक लौंग के टुकड़े के साथ थोड़ा सा उसको गुनगुना करके और साथ में दोस्तों अश्वगंधा एक ग्राम की मात्रा में लेते हैं तो पुरुषों की सभी अंदर की कमजोरियाँ आप समझ पा रहे होंगे, मैं फिर से आपको कह रहा हूँ, सारी ये पूरी तरह से जड़ से खत्म कर देता है। इसके अलावा के फायदे दांतों की सड़न को दूर करने के लिए इतने बेहतरीन, इतने जबरदस्त होते हैं जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते।
लौंग।
तीन तरीकों से दोस्तों दांतों के लिए लौंग का प्रयोग कर सकते हैं। पहला दोस्तों, दांतों के काले कीड़े को दूर करने के लिए मैं आपको प्रयोग बताता हूं। अगर आपके दांत में काला कीड़ा लग चुका है, यानी कि दांतों की सड़न हो चुकी है, कैविटी की समस्या आपको हो चुकी है किसी भी कारण से, किसी भी उम्र में, तो उसके लिए मैं आपको प्रयोग बता रहा हूं। दोस्तों आपको लौंग ले लेने हैं तीन से चार और इनको दोस्तों बारीक पीस करके इनका पाउडर बना लेना है। फिर एक रुई ले लेनी है जिसको हम कॉटन कहते हैं, उसको दोस्तों आपको लौंग के तेल में, इसका तेल आप निकाल भी सकते हैं और मार्केट में बहुत आसानी से इसका ऑयल मिल जाता है, उसके बीच में रोई आपको डुबो करके और साथ में दोस्तों इसका पाउडर जो आपने पीसा है उसके ऊपर लगा करके थोड़ा सा सरसों का तेल, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा दोस्तों काला नमक, ये तीनों चीजें कम कम मात्रा में आपको रुई के ऊपर डाल करके जहाँ पे आपको दांतों का कीड़ा लगा है वहाँ पे रख देनी है पंद्रह से बीस मिनट के लिए। भयंकर से भयंकर दांतों के कीड़े में जो दर्द की समस्या होती है उसको तो ये पूरी तरह से ठीक कर देता है। और साथ में धीरे धीरे करके अगर आप इसका रोजाना सेवन करते हैं तो दांतों का कीड़ा दोस्तों कम होना शुरू हो जाता है और पूरी तरह से खत्म हो जाता है। इसके अलावा दांतों को साफ करने के लिए लौंग का तेल, बीच में दोस्तों अगर आप काला नमक और साथ में दोस्तों अगर आप नीम की जो दातुन होती है उसके साथ में ये तीनों चीजों का प्रयोग करते हैं तो ये दांतों को कभी खराब नहीं होने देता है और दांतों को चमकीला और बहुत ही ज्यादा सुंदर बनाने में मदद करता है।
आइए।
दोस्तों जानते हैं लौंग के फायदे, Cloves के फायदे जिनको नींद ना आने की समस्या होती है। अगर आपको दोस्तों किसी भी कारण से उम्र बढ़ने के साथ में नींद ना आने की प्रॉब्लम होती है तो सबसे पहले तो दोस्तों रात को सोते समय अपने कमरे में जो घी का या फिर सरसों के तेल का मिट्टी का दिया जला करके सोता है, अपने सर के आसपास में कहीं पे रखता है या कमरे में कहीं पे भी रख देता है, तो नींद ना आने की समस्या आपकी नब्बे प्रतिशत तक ठीक हो जाएगी पूरी तरह से, आपको बहुत गहरी नींद आएगी। दूसरी चीज, लौंग दोस्तों हल्के गुनगुने पानी में हफ्ते में एक बार डाल करके और इसके बीच में हल्दी और साथ में दोस्तों नीम का पाउडर, ये दोनों का पाउडर एक एक चुटकी की मात्रा में डाल करके दोस्तों हफ्ते में एक बार अगर आप लेते हैं एक एक ग्राम की मात्रा में तीनों चीजें पानी में मिला करके तांबे के बर्तन के, तो ये नींद को गहरा करने में बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही बेहतरीन होता है।
इसके अलावा दोस्तों नींद को तो गहरा करता है ये, साथ में मानसिक स्थिति को बहुत ज़्यादा अच्छा करता है। सोच विचार अगर आपके बहुत ज़्यादा आते हैं, इमोशंस अगर आपके बात बात पे चेंज होते हैं, गुस्सा बहुत अधिक आता है, उसको भी ये दूर करने में मदद करता है।
इसके अलावा
लौंग सेवन करने के अगले बेनिफिट के बारे में, फायदे के बारे में बात करूं, जोड़ों में, हड्डियों में, घुटनों में, कमर में, पीठ में, हाथों में, पैरों में जिनके दर्द रहता है, उनके लिए बहुत ही अच्छा होता है लौंग का सेवन करना। लेकिन किस जड़ी बूटी के साथ सेवन करना है ये आपको अच्छी सही से नॉलेज होनी चाहिए। दोस्तों अगर आप मेथी दाने को कूट करके उसका पाउडर बना लेते हैं, जिसको अंग्रेजी में फेनेग्रिक सीड्स भी बोलते हैं, और साथ में दोस्तों लौंग को भी कूट करके पाउडर बना लेते हैं, एक ग्राम की मात्रा में लौंग का पाउडर और दस ग्राम की मात्रा में मेथी दाना। अगर आप इसको दोस्तों गर्म जो कपड़ा होता है जिसके बीच में रेत डाल करके, सैंड जिसको बोलते हैं, अगर आप वो डालते हैं और साथ में ये जो आपने मेथी दाना और लौंग लिया है इसके बीच में सरसों का तेल और हल्दी मिला करके जोड़ों के घुटनों के दर्द में लगाते हैं मलहम के तौर पे, और ऊपर से कपड़ा बांध देते हैं गर्मा गर्म, तो ये घुटनों के दर्द को पूरी तरह से ठीक करने में मदद करता है। इसके अलावा अगर आपको लौंग का प्रयोग सही से समझ नहीं आया तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझसे पूछ सकते हैं कि किस तरह से इसका प्रयोग करना है, और आप कौन से गांव से हैं, कौन से शहर से हैं, मुझे ज़रूर बताया करें मेरी वीडियोस में, क्योंकि मैं कभी मीटअप करूंगा, कभी आऊंगा आपके गांव में, आपके शहर में, तो आप सभी से ज़रूर मिलूंगा। इसके अलावा लौंग के अगले फ़ायदे के बारे में, बेनिफिट के बारे में बात करूं तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है पेट को साफ रखने के लिए। अगर आप इसका त्रिफला चूर्ण के साथ में एक ग्राम की मात्रा में त्रिफला चूर्ण, एक ग्राम की मात्रा में लौंग का प्रयोग करते हैं तो कब्ज की समस्या को भी ये दूर करता है।